वैसे गौरव मशरूवाला आप कह रहे हैं कि एक करोड़ की चपत नहीं, ये एक करोड़ से ज्यादा की चपत है। तो साफ तौर पर एक स्मोकर की जो वित्तीय हालत है, एक नॉन स्मोकर से आप ज्यादा बिगड़ी हुई कहेंगे?
क्योंकि स्वाति जी, सॉरी स्वाति जी, इसमें आपने जो लिया वो आपने कॉस्ट की बात की कि ये कॉस्ट बढ़ जाएगी, अगर वो निवेश किया होता तो कितना रिटर्न्स और कहाँ तक उनकी उनकी जो संपत्ति है उसका क्रिएशन। एक और दूसरा एंगल जो हमने नहीं डिस्कस किया वो करना चाहिए, जो स्मोकर है उसकी काम करने की क्षमता कम होती जाती है, साल के बाद साल उसकी जो काम करने की क्षमता है उसमें कटौती होती रहती है और इसकी वजह से जो आमदनी होनी चाहिए, जो ग्रोथ होनी चाहिए वो काफ़ी कम हो जाती है। अगर पैसिव स्मोकर भी है, एक्टिव स्मोकर तो छोड़ दीजिए, पैसिव स्मोकर को भी दिक्कत होती है, लेकिन एक्टिव स्मोकर्स के ये भी देखा गया है कि ऑफिस में एब्सेंटिज्म बढ़ जाता है, कंसंट्रेशन कम है, आ, उन, उनका जो उनकी जो ग्रोथ है, तरक्की है, उसमें भी दिक्कतें आती है।
जी
तो ये सब कॉस्ट तो हमने गिनी ही नहीं और उसका अंदाज लगाना मुश्किल है। लेकिन ये सभी में होता है कि कम कंसंट्रेशन, एब्सेंटिज्म और बीमारियां, ये सब भी कॉस्ट, और ये काफ़ी बड़ी कॉस्ट है क्योंकि आप दूसरी वेल्थ भी लंबे समय में क्रिएट नहीं कर पाएंगे।
सर, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपने बताए हैं दर्शकों के लिए कि आखिरकार स्मोकिंग की एक हैबिट से आपकी फाइनेंशियल हेल्थ ही नहीं, उसके इर्द गिर्द काफी चीजें ज्यादा इफेक्ट होती हैं। सर, एक सवाल मैं आपसे जानना चाहूंगी, पॉलिसी किसी ने ले ली है, वो स्मोकर है, उसने मेंशन किया कि हाँ वो स्मोकर है, लेकिन पॉलिसी के टेन्योर के बीच में उसने स्मोकिंग की हैबिट अपनी छोड़ दी है। क्या स्मोकिंग की हैबिट छोड़ने के बाद उसको इस पॉलिसी में कोई रिबेट मिलता है या उसमें कोई रियायत होती है, ऐसी कोई क्लॉज है क्या?
देखिए, अगर ये लाइफ इंश्योरेंस या हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी है, आप अगर आपने हैबिट बड़ा पूरी छोड़ दी है और काफ़ी सालों तक छोड़ दी है तो एक एप्लीकेशन तो करना ही चाहिए कि मेरी मेरी हेल्थ जो है उसमें और मेरी हैबिट में बदलाव है, तो फिर से आप अगर अंडरराइटिंग कर सके। आ, मुझे मुझे अंदाज नहीं, मेरे ध्यान में ऐसे कोई केसेस आए नहीं है जहां पे चेंजेस हुए हैं या जिन्होंने एप्लीकेशन की है, क्योंकि बहुत कम किस्से हैं जहां पे स्मोकिंग परमानेंटली छोड़ दिया हो। लेकिन अगर ये है तो मैं तो सुझाव दूंगा दर्शकों को कि एक एप्लीकेशन कर ले और ट्राई कर ले। ट्राई करने में क्या हर्जा है, क्योंकि उससे दो चीज़ हो जाएगी। एक तो ये कि अगर प्रीमियम कम होता है तो बचत हो जाती है, और दूसरा ये कि फिर ये भी एक तरीके से पुरवार हो जाता है, प्रूफ हो जाती है कि हमारी सेहत धीरे-धीरे अच्छी हो रही है। आ, उस, उसमें ए, एक तरह से आ, जो निकोटिन की इफेक्ट थी वो कम हो रही है। तो ये करना ज़रूरी है। हालांकि कोई इंश्योरेंस कंपनी बताएगी नहीं, लेकिन अगर इंश्योरेंस कंपनी का रिस्क कम हो गया तो उन्हें दिक्कत नहीं होनी चाहिए हमारा प्रीमियम घटाने में।
ऑलराइट, और, और क्या कोई इसमें एक कोई क्लॉज होता है या प्रावधान है, एक स्मोकर हो गया एक नॉन स्मोकर हो गया किसी पॉलिसी में?
देखिए, ज़्यादातर लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी और हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसी दोनों में देखा गया है, लेकिन लाइफ इंश्योरेंस पॉलिसी में तो ओपन है, कई सारी कंपनियां हैं, हालांकि मैं कंपनीज के नाम नहीं बताऊंगा, normally I refrain from that, लेकिन वहां पर तो dedicated non smokers and non drinkers policy है। तो अगर आप नॉन स्मोकर नॉन ड्रिंकर है तो आपके लिए अलग पॉलिसी है, अगर आप स्मोकर और ड्रिंकर है तो आपके लिए अलग पॉलिसी है। उसके अलावा कई कंपनी ऐसी है जो बताती नहीं, लेकिन जैसे ही उनको पता चल गया तो प्रीमियम पे लोडिंग कर देती है, लोडिंग लगा देती है, मतलब जो प्रीमियम की रकम बताई गई थी उसमें बढ़ोतरी हो जाती है और उसके बाद में अगर आप एक्सेप्ट करते हैं तो ही आपको पॉलिसी इश्यू होती है। तो हर कोई कंपनी डायरेक्टली या इनडायरेक्टली स्मोकर और ड्रिंकर को फाइनेंशियल बेनिफिट देता, देती है और ये, ये, ये तो एकदम नॉर्मल सी बात है, क्योंकि फिर उनका रिस्क कम हो जाता है। अगर उनका रिस्क कम है तो फिर वो जो रिस्क कम हो गया वो आपके साथ उसका फायदा बांटेंगे ही बांटेंगे।
सर, किसी ने 30 साल में पॉलिसी ली है, वो 28 साल की उम्र तक एक चेन स्मोकर रहा है, दो साल उसने स्मोकिंग नहीं की है, क्या उसकी पॉलिसी में उसको मेंशन करने की जरूरत है कि वो एक स्मोकर रहा है?
आ, मेरे हिसाब से अगर मेंशन कर दे कि इतने सालों से मैंने छोड़ दी है, मैं पहले पीता था, तो थोड़ा बेहतर इसलिए रहेगा क्योंकि बाद में इंश्योरेंस कंपनी ये ऑब्जेक्शन नहीं ले सकती कि आपने मुझे बताया नहीं था। अगर आपने छोड़ ही दिया है तो फिर डरने की क्या बात है, और अगर नहीं छोड़ा है या तो फिर ट्रेसेस है और अगर आपने नहीं बताया फिर प्रॉब्लम हो सकता है। इसलिए मेरा सुझाव यही रहेगा कि अगर आप पहले पीते थे तो डिस्क्लोज कर दें।
ऑल राइट, कहते हैं ना हेल्थ इज वेल्थ, इसलिए अपने हेल्थ को संभालेंगे तो आपकी वेल्थ खुद ब खुद संभल जाएगी।